हमारे पास एक ऐसी दुनिया है जहां आज दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है, लोग चीख पुकार मचाए हुए हैं। Twitter ने बड़े बड़ों का ब्लू टिक उड़ा दिया है। कमाल है, ये भी ब्लू, <laughs> ये भी ब्लू है। खैर बड़े बड़े सेलेब्स तो चुप हैं, जैसे उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा इस वेरिफिकेशन से। लेकिन छोटे वाले सेलिब्रिटीज़ Elon Musk को आड़े हाथों लिए पड़े हैं।
गद्दारी करबे तोरी।
शाहरुख, सलमान, अक्षय, अमिताभ, धोनी, विराट, योगी आदित्यनाथ, राहुल गांधी, केजरीवाल, सबके ब्लू टिक उड़ा दिए, किसी को नहीं छोड़ा, IT cell वालों को भी नहीं छोड़ा। ये तो Twitter के मालिक Elon Musk ने पहले ही बता दिया था कि ब्लू टिक के लिए सबको पैसा देना पड़ेगा, नहीं तो जो जेन्युइन वेरीफाइड अकाउंट्स हैं ना, लेगेसी अकाउंट्स जिनको कह रहे हैं, उनके भी ब्लू टिक उड़ा दिए जाएंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ अपने ही देश में लोगों के Twitter हैंडल से ब्लू टिक उड़ाए गए हैं, पूरी दुनिया में बवाल मचा पड़ा है। और Twitter अब बराबरी का मामला नहीं रहा, उसमें उल्टा हो गया है। पैरोडी अकाउंट्स, फैन पेजेस और फेक आईडीज़ के पास ब्लू टिक है, लेकिन ओरिजिनल लोगों के पास नहीं है। राहुल गांधी के पास ब्लू टिक है, राहुल गांधी के पास नहीं है। कुछ लोगों को लगता है कि Twitter का सिर्फ ब्लू टिक चले जाने से सेलेब्स जो हैं वो आम आदमी की कैटेगरी में आ गए हैं। उनको लगता है कि बिना ब्लू टिक के सेलेब्स ऐसे हैं। ब्लू टिक जाने के बाद विराट कोहली की क्या हालत हो गई, ये बताते हुए भी एक तस्वीर वायरल हो रही है। Twitter वालों ने भी अपनी ज़िंदगी में क्या क्या नहीं देखा है। एक ज़माना था जब Twitter पर बहुत कम लोगों के पास ब्लू टिक हुआ करता था और ब्लू टिक हासिल करना पासपोर्ट बनवाने से भी ज़्यादा मुश्किल काम था। तब ब्लू टिक वाले सिर्फ ब्लू टिक वालों की पीठ खुजाते थे, यानी उनको ही फॉलो करते थे और उनको ही रिप्लाई देते थे। फिर एक दौर आया जब ब्लू टिक पाना बहुत आसान हो गया, धड़ल्ले से लोगों को ब्लू टिक मिल रहे थे। मुझे तो लगा कि कहीं ब्लू टिक वालों की आबादी पूरी दुनिया की जो इंसानी आबादी उससे ज़्यादा ना हो जाए। फिर जब Elon Musk ने Twitter खरीदा और पैसे लेकर ब्लू टिक बांटना शुरू किया तो तो ओहो,
क्या रे भिकमंगिया, क्या देख रहा है?
फिर तो मुझे लगा कि एलियन लोगों के पास भी अपना वेरीफाइड अकाउंट होगा। लेकिन मैं बड़े गर्व से बताना चाहूँगा कि मेरे पास इस ब्लू टी शर्ट के अलावा कहीं ब्लू टिक नहीं है। Facebook पर, Twitter पर, इंस्टा पर, कहीं पर भी नहीं। दो चार बार मैंने अप्लाई किया जेन्युइन तरीके से, लेकिन जब उन्होंने दिया ही नहीं तो फिर मैंने सोचा कि अंगूर खट्टे हैं और ब्लू टिक की बुराइयों पर ध्यान केंद्रित किया। मैं लोगों को ये बताने लगा कि ब्लू टिक कितनी वाहियात चीज़ है और ये कितना एलिटिस्ट कॉन्सेप्ट है। अब क्या अमेरिका में बैठा हुआ कोई चमन चंडूस मेरी पहचान तय करेगा और बताएगा कि नहीं ये वेरीफाइड है? जब मस्कवा पैसे लेकर ब्लू टिक बांटने लगा तब मेरे दोस्तों ने कहा कि भाई ले लो, सस्ता हो गया है। तो मैंने कहा मैं ब्लू टिक के लिए दस रुपये भी नहीं दूंगा, अभी मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं है। खैर बड़े बड़े सेलेब्स में कुछ ऐसे भी थे जो ब्लू टिक के बिना एक दिन भी नहीं रह सकते थे, और जब से मस्क ने बता दिया था कि इनका लेगेसी अकाउंट चला जाएगा ब्लू टिक वाला, तब से उनकी रातों की नींद उड़ी हुई थी और उन्होंने फटाफट पैसे देकर अपना ब्लू टिक पक्का करवा लिया था। अब देखना ये है कि कौन से स्पेशल लोग Twitter पर स्पेशल बने रहने के लिए थोड़ा सा पैसा खर्च करेंगे, जेब ढीली करेंगे, या फिर इसका उल्टा हो जाएगा।
फ़ैन पेजेस, पैरोडी अकाउंट और फेक आईडीज सारे ब्लू टिक वाले हो जाएंगे और ओरिजिनल लोग बिना ब्लू के एकदम आम आदमी वाली लाइन में बैठेंगे। मुझे कोई ये बता दे कि एलन मस्क भी Twitter Blue के लिए पे कर रहा है या उसने Twitter कंपनी खरीद के ही उसमें एडजस्ट कर दिया है।